हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ध्रुवी और अध्रुवी सहसंयोजक बंध के बारे में। देखो, कई बार क्या होता है कि हम लोग बहुत सारे बड़े बड़े टॉपिक्स पढ़ लेते हैं, लेकिन छोटी छोटी चीज़ें हमको समझ में नहीं आती। तो मैं आप लोगों को हर एक छोटी वीडियोस के माध्यम से हर छोटे टॉपिक्स को क्लियर करने की कोशिश करूँगी, ठीक है? तो चलो हम लोग एक नया कॉन्सेप्ट सीखते हैं। जैसे कि देख रहे हो क्या लिखा है, ध्रुवी सहसंयोजक बंध। देखो, ध्रुवी का मतलब क्या होता है कि जब वहाँ पर कोई भी अणु है उसमें ध्रुव दिखाई देते हैं, ध्रुव मतलब दो विपरीत आवेश दिखाई देंगे, तो वो क्या कहलाएगा, ध्रुवी सहसंयोजक बंध। जैसे कि अगर हमने एग्जाम्पल लिया हाइड्रोजन क्लोराइड का, ठीक है, तो ये जो हाइड्रोजन क्लोराइड है इनके बीच में क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है। हमको मालूम है कि जब भी इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है उसको हम क्या कहते हैं, सहसंयोजक बंध बन रहा है, इस प्रकार कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, हमने देखा कि हाइड्रोजन जो है वो क्या होता है, कम विद्युत ऋणी, लेकिन क्लोरीन जो है वो बहुत ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होता है, ठीक है। इस वजह से ये जो क्लोरीन है, ये जो साझे का इलेक्ट्रॉन है उसको पूरे का पूरा अपनी ओर खींच लेता है। तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है, इसके ऊपर क्या आया, आंशिक धनावेश, और क्लोरीन के ऊपर क्या आया, आंशिक ऋणावेश। मतलब यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनों का सहभाजन हुआ है वो समान रूप से नहीं हुआ। इसके पास कम इलेक्ट्रॉन आया जिसको हम लोग प्लस से दर्शा रहे हैं, और क्लोरीन के पास अधिक इलेक्ट्रॉन आया जिसको हमने माइनस से दर्शाया। तो उसी चीज़ को ये परिभाषा बता रहा है कि ऐसा बंध जहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का जो सहभाजन है वो समान रूप से नहीं होता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ध्रुवी सहसंयोजक बंध कहते हैं, ठीक है। सीधी सी बात ये समझना, ध्रुवी मतलब जहाँ पर ध्रुव दिखाई दे धन और ऋण, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ध्रुवी। और ऐसे ही एक टॉपिक आएगा जो अगला हम लोग पढ़ेंगे, द्विध्रुवी। तो द्विध्रुव मतलब क्या होता है, ये दो ध्रुव दिखा रहे हैं, एक धन और ऋण, तो उसको हम क्या कहते हैं, द्विध्रुव कहते हैं, ठीक है। अब देखो, ध्रुव का मतलब समझना, जहाँ पर धन और ऋण दोनों आवेश दिखाई दे रहा है वो कैसा है, ध्रुवी कहलाएगा। लेकिन अध्रुवी क्या होता है, एक और टॉपिक जो है, अध्रुवी सहसंयोजक बंध क्या है। जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का सहभाजन कैसा हुआ था, समान रूप से हुआ था, वैसे ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का जो सहभाजन है, शेयरिंग है, वो कैसे होगी, समान रूप से होगी। सॉरी, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का सहभाजन समान रूप से नहीं हुआ था, मतलब ये जो क्लोरीन है उसने दोनों इलेक्ट्रॉन को ले लिया था। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, जैसे हमने एग्जाम्पल लिया क्लोरीन का, सी एल टू है ना, तो ये जो सी एल है दोनों के पास क्या होते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये दोनों क्या है, समान है, विद्युत ऋणात्मकता इनकी एक बराबर है, तो आधा इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है और आधा इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है। तो इस तरीके से इसमें सी एल माइनस चार्ज और इसके पास भी सी एल माइनस चार्ज आया। मतलब हमने क्या देखा कि दोनों के पास समान आवेश है।
ऐसे ही अगर हम लोग एक और एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कि हाइड्रोजन का, तो हाइड्रोजन ने भी क्या किया, एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी की, तो एक इलेक्ट्रॉन इसके पास गया, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, और एक के पास भी प्लस और दूसरे के पास भी प्लस आया, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, अध्रुवी सहसंयोजक बंध। तो क्या समझना है हमको ध्रुवी और अध्रुवी में? ध्रुवी मतलब जहाँ धन और ऋण आवेश हमको दिखाई देते हैं वो क्या कहलाएगा, ध्रुवी सहसंयोजक बंध। और जहाँ पर ऋण और ऋण आवेश दिखे या धन और धन आवेश दिखे तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, अध्रुवी सहसंयोजक बंध कहेंगे, है ना, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि ये जो द्विध्रुव आघूर्ण है वो क्या होता है, ठीक है। देखो द्विध्रुव आघूर्ण मतलब वो शब्द से क्या समझाना चाह रहे हैं, जिसके दो ध्रुव होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, द्विध्रुव आघूर्ण। जैसे कि इसका भी एक प्रारंभिक सिरा है और एक अंतिम सिरा है ना, दो जो ध्रुव हैं वही क्या कहलाएगा, द्विध्रुव कहलाएगा, ठीक है। तो जो द्विध्रुव आघूर्ण है उसकी परिभाषा हम लोग कैसे लिखेंगे कि जब किसी अणु में दो विपरीत आवेश का युग्म पाया जाता है, जैसे कि हमारे पास हाइड्रोजन फ्लोराइड है, है ना। ये जो हाइड्रोजन फ्लोराइड है इसमें क्या होगा, एक धनावेश होता है और एक क्या होता है, ऋण आवेश होता है। मतलब इसमें दो विपरीत आवेश का युग्म पाया जा रहा है। वो विपरीत आवेश कौन-कौन से हैं, एक धन है और एक क्या है, ऋण है। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, द्विध्रुवी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो द्विध्रुवी है वो कैसा होता है, दैशिक होता है, एक दिशा को बताता है कि इस साइड में इलेक्ट्रॉन की जो अधिकता है वो क्या है, ज़्यादा है। और इसको हम लोग इस तरीके के तीर के निशान से दर्शाते हैं। मतलब ये जो तीर का निशान है वो क्या बता रहा है कि यहाँ पर विद्युत ऋणता ज़्यादा है, ठीक है। अब इसका एक सूत्र होता है, द्विध्रुव आघूर्ण बराबर आवेश गुणित दूरी, है ना। ये जो द्विध्रुव आघूर्ण है इसको हम म्यू से दर्शाते हैं, है ना। ये क्या है, म्यू है, ठीक है। इसको हमने म्यू से दर्शाया तो म्यू बराबर क्या होता है, क्यू इंटू डी, मतलब आवेश गुणित दूरी। अगर पूछा जाए कि द्विध्रुव आघूर्ण क्या है तो ये आवेश और दूरी दोनों का क्या होती है, गुणनफल होती है, ठीक है। अब इसकी इकाई, जैसे हम लोग हर जो टॉपिक पढ़ते हैं उसकी कोई ना कोई इकाई होती है, क्योंकि ये किसको नाप रहा है, कोई भी जो दो तत्व हैं उनके आवेश और दूरी को नापता है, ठीक है। तो इसकी इकाई क्या कहलाएगी, डिबाई होती है, और इसको हम लोग डी से व्यक्त करते हैं, ठीक। अब वन डिबाई बराबर क्या होता है, एक गुणित दस की घात ऋण अट्ठारह ई एस यू सेंटीमीटर होता है, ठीक है। तो समझ में आया आपको। इसी तरीके का नोट्स बनाना है ताकि ये जो सारी चीज़ें जो मैं बोर्ड पे लिख रही हूँ वो उतना तुमको कॉपी में लिखने के लिए सफिशिएंट है। अब हम लोग देखते हैं इसके कुछ अनुप्रयोग कि किसमें द्विध्रुव आघूर्ण ज़्यादा होगा और किसमें द्विध्रुव आघूर्ण कम हो। अब हमको इसके कुछ अनुप्रयोग देखना है और उन अनुप्रयोगों के आधार पर हम बताएंगे कि किसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है और किसके द्विध्रुव आघूर्ण का कुछ ना कुछ मान होगा, ठीक है।
तो देखो, पहला वाला है कि अगर कोई भी अणु असममित है तो वहाँ पर उसका जो द्विध्रुव आघूर्ण है वो शून्य नहीं होता, क्योंकि बंध ध्रुवता के कारण ये निरस्त नहीं करते हैं। देखो कैसे ये अणु असममित होंगे। अगर हम NH2 की संरचना बनाते हैं तो ये इस तरीके से बनेगा, नाइट्रोजन बीच में और दोनों हाइड्रोजन सेंटर में। वैसे ही हम H2O की जो संरचना बनाते हैं तो ऑक्सीजन बीच में होगा और हाइड्रोजन जो है वो साइड में होगा। तो अब हमको यहाँ पर देखना है कि कौन सा जो तत्व है वो सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है, है ना। तो हमने हाइड्रोजन और नाइट्रोजन को देखा तो हमने क्या पाया कि जो नाइट्रोजन है वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, विद्युत ऋणात्मक। तो जो भी इलेक्ट्रॉन होगा वो किस साइड जाएगा, नाइट्रोजन की ओर जाएगा। और इसको हम लोग इस तरीके के तीर से दर्शाते हैं। तो वही चीज़ है, यहाँ पर भी इनके साझे का इलेक्ट्रॉन है वो किस ओर जाएगा, नाइट्रोजन की ओर जाएगा। और अगर हम नाइट्रोजन की बात करें तो ये खुद क्या है, विद्युत ऋणात्मक है, तो इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण का गुण है वो किधर जाएगा, ऊपर की ओर। तो हमने क्या देखा, इनका जो द्विध्रुव आघूर्ण है ये यहाँ इस साइड ऊपर की ओर जा रहा है और इन दोनों का भी जो इलेक्ट्रॉन है वो ऊपर की ओर जा रहा है। मतलब जितने भी असममित अणु हैं वहाँ पर इनका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होगा, क्योंकि ये एक दिशा को बता रहे हैं ना, सीधी इनकी दिशा हुई। तो यहाँ पर ये जो म्यू का मान है वो होता है म्यू बराबर 1.84 डिबाई, ठीक है। अब हम H2O को देखते हैं तो ये जो H2O है, पहले तो ऑक्सीजन का खुद का विद्युत ऋणता ज़्यादा है, इसलिए इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, ऊपर की ओर होगा। फिर जब हम ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की बात करते हैं तो ये जो ऑक्सीजन है वो ज़्यादा विद्युत ऋणी है, तो जो भी ज़्यादा विद्युत ऋणी होगा वो क्या करेगा, पूरे इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। तो इसमें भी हम इस तरीके का एरो बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर भी कैसा बनेगा, इस साइड एरो बनेगा। तो हमारा जो रिजल्टेंट dipole moment है, मतलब कुल द्विध्रुव आघूर्ण कैसा है, ऊपर की ओर है। मतलब इससे क्या समझ आया कि यहाँ पर भी जो द्विध्रुव आघूर्ण है उसका मान शून्य नहीं होगा। तो इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण है उसका मान होता है शून्य दशमलव नौ शून्य डिबाई। तो ध्यान रखेंगे जितने भी असममित अणु हैं इनका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता, क्योंकि इनका जो कुल द्विध्रुव आघूर्ण है वो किस दिशा को दर्शा रहा है, ऊपर की ओर दर्शा रहा है, ठीक है। इसी में जब हम अगला एग्जाम्पल देखते हैं, अब हम ये दूसरा अनुप्रयोग देखते हैं। तो दूसरा अनुप्रयोग क्या कहता है कि अगर जो हमारे पास अणु है उनकी आकृति कैसी होगी, सममित होगी या रेखी ज्यामिति होगी, तो यहाँ पर क्या होता है, इनका द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि ये दैशिक प्रवृत्ति के कारण एक दूसरे की ध्रुवता को क्या करेंगे, निरस्त कर देंगे। जैसे देखते हैं हमने क्या बनाया, CO2 की संरचना बनाई, ठीक है। ये जो CO2 है वो डबल बॉन्ड बनाता है, इनकी आकृति कैसे दिखाई दे रही है, लीनियर रेखी दिखाई दे रही है, इसको हम सममित भी बोल सकते हैं। इधर भी ऑक्सीजन है और इधर भी ऑक्सीजन, मतलब दोनों की जो आकृति है वो इस तरीके से है। ऐसी आकृति को हम लोग क्या कहते हैं, सममित आकृति।
तो यहाँ पर क्या होगा, हमको क्या देखना है कि जो भी विद्युत ऋणी ज़्यादा है उसकी ओर इलेक्ट्रॉन युग्म जाएगा। तो ये जो है ये ज़्यादा विद्युत ऋणी तो इधर गया, इसके ऊपर आंशिक ऋणावेश, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन इधर गया, इसके ऊपर भी आंशिक ऋण आवेश, और कार्बन के पास क्या आता है, आंशिक धनावेश। तो हमने क्या देखा, एक इधर से इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहा है और एक इधर से इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहा है, तो इसका जो कुल द्विध्रुव आघूर्ण होगा वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, है ना। इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं, जैसे कि हमारे पास सिर्फ क्या है, एक ही पेन है, है ना। तो जो एक ही पेन है इसको एक हाथ से मैं इधर खींचती हूँ, एक हाथ से इधर खींचती हूँ। अगर हम दोनों साइड से खींचेंगे तो क्या होगा, ये जो पेन है वो बराबर हिस्सों में बढ़ जाएगा और ये टूट जाएगा, ना सामने वाले की तरफ गया और ना ही मेरी साइड आया। मतलब यहाँ पर जो कुल द्विध्रुव आघूर्ण का मान है वो क्या हो गया, शून्य हो गया। तो इसीलिए कहा गया है कि जितना भी सममित अणु है या फिर जिसकी आकृति रेखी है उनका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, शून्य होता है, क्योंकि ये एक दैशिक प्रकृति के होते हैं, दिशा को बता रहे हैं और ये ध्रुवणता को निरस्त कर दे रहे हैं। एक इधर से खींचेगा, एक इधर से खींचेगा, मतलब दोनों क्या कर रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहे हैं बंध को, ठीक है। तो इसीलिए दोनों के पास बंध नहीं रहेगा और म्यू का मान क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। इसीलिए कहा जाता है कि बांट के काम करना चाहिए, अगर दोनों साइड से खींचोगे तो वो जो बंध है वो किसी के भी पास नहीं रहेगा। ऐसे ही हम लोग बी ई एफ टू का एग्जाम्पल देखते हैं कि ये जो बेरिलियम फ्लोराइड है, यहाँ पर जो फ्लोरीन है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है, उधर वाला फ्लोरीन भी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचते हैं, इनका जो मान है द्विध्रुव आघूर्ण का मान क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। तो इसीलिए कहा गया है कि इनके द्विध्रुव का मान क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि ये इनकी जो ध्रुवणता है उसको निरस्त कर देते हैं। तो ये लाइन को जरूर लिखना कि ये क्या करेंगे, एक दूसरे की ध्रुवणता को नष्ट कर देते हैं, ठीक है। देखो अब एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि एन एच थ्री और एन एफ थ्री है, इनमें से किसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है और किसके द्विध्रुव आघूर्ण का कुछ ना कुछ मान होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग कंपेयर करके देखते हैं। जब हम एन एच थ्री की संरचना बनाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास तीन हाइड्रोजन जुड़ेंगे, ये तीनों के तीनों क्या है, हाइड्रोजन है, और इसके पास साथ में क्या होता है, एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होगा, ठीक है। वैसे ही जब हम एन एफ थ्री की बात करें तो एन एफ थ्री में भी कौन है हमारे पास, तीन फ्लोरीन है, और यहाँ पर भी एक क्या होता है, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होता है, ठीक। अब यहाँ पर हमको सबसे पहला काम क्या करना है कि जो ज़्यादा विद्युत ऋणी है उस तरफ हम एरो को दिखाते हैं। तो सबसे पहले तो हमारा जो नाइट्रोजन है वो खुद विद्युत ऋणी है, इसलिए क्या होगा, ऊपर की दिशा में दिखाया जाएगा जो द्विध्रुव आघूर्ण है। वैसे यहाँ पर ऊपर की दिशा में दिखाया जाएगा। अब हम इसको देखते हैं कि जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की बात करें तो कौन ज़्यादा विद्युत ऋणी, तो ऑफ कोर्स यहाँ पर जो नाइट्रोजन होता है वो क्या होता है, सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणता को दर्शाता है। तो ये जो एरो है वो किस साइड जाएगा, इस साइड जाएगा। यहाँ पर का भी एरो इधर जाएगा और यहाँ का भी एरो इस साइड जाएगा, ठीक है। और जिससे क्या होता है, इन सब में पार्शियल पॉजिटिव मतलब धनात्मक आवेश आएगा और यहाँ पर क्या आ जाता है, ऋणात्मक आवेश। वैसे ही जब हम नाइट्रोजन और फ्लोरीन की बात करें तो अब तो यहाँ पर केस क्या हो गया, उल्टा हो गया। जो फ्लोरीन होता है वो क्या होता है, ज़्यादा विद्युत ऋणी होता है, किसके कंपैरिजन में, नाइट्रोजन के कंपैरिजन में। तो अब ये जो तीर है वो उल्टा पड़ेगा, मतलब ये फ्लोरीन की ओर आएगा, ये वाला भी फ्लोरीन की ओर और यहाँ पर भी फ्लोरीन की ओर। तो अगर आपको दिखाई दे कि जो आपका द्विध्रुव आघूर्ण है उसका मान सीधी दिशा में जा रहा है, मतलब यहाँ म्यू का मान शून्य नहीं होगा, ठीक है। और अगर हमको ऐसा दिखाई दे कि एक जो है ऊपर जा रहा है और एक किस ओर है, नीचे की ओर जा रहा है, मतलब यहाँ पर श्योर जो द्विध्रुव आघूर्ण है उसका मान क्या होगा, शून्य होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग पता कर सकते हैं कि किसका द्विध्रुव आघूर्ण का मान शून्य है और किसका नहीं है, ठीक है। तो इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण है उसका मान क्या हुआ, 1.47 डिबाई, ठीक। तो आपको जो वैल्यू है वो याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना ध्यान रखना कि अगर वो कैंसिल कर रहा है तो उसके द्विध्रुव आघूर्ण का मान शून्य होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग द्विध्रुव आघूर्ण निकाल सकते हो। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Thank you so much for watching and please subscribe the channel.